रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किये जाने वाले विशेवस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुत करता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्यान एवं सकारात्मक्ता को आगे बढ़ाना। रेडियो खांची 90.4 FM हम सब का रेडियो मैं नेशा कुमारी आतिति सिक्षिका हिंदी विभा राची विमेंज कालेज राची। आज मैं सनातक समेस्टर तीन के पठ्ठिक्रम में सामी धुमिल की कविता लोही का स्वाद पर चर्चा करने जा रही हूँ। कविता की विशेवस्टू पर आने से पुर्व। मैं कभी धुमिल का संचिप व्यक्तित्व यहां प्रस्तूर करना चाहती हूँ। क्योंकि किसी भी रचनाकार की रचनाओं को भलीभाती समझने हित्व। उनके व्यक्तित्व को जानना जरूरी होता है। कवि की रचनात्मक्ता का मांदंड जीवन हो जाता है और उनका जीवन ही उसे दिशा प्रदान करता है। अता हम धुमिल का संचिप व्यक्तित यहां जानेंगे। समकालिन कविता के ससत हस्ताक्षर धुमिल का पूरा नाम सुदामा पांडे और धुमिल। सुदामा पांडे उनका मूल नाम था। उनका जन्म नौन आम बत उन्हें 136 इश्वी में मनारस के नज्जेग खेवली नामक काउम में निम्न मद्यपर के किसान परिवार में हुआ था। अर्थिक विपणता इतनी थी कि हाई स्कूल की मावोली सिक्षा प्राप्त करने के बाद वे रोटी की तलास में कलकत्ता पहुँचे। और वहां मजदूरों के साथ लोहाड होने का काम करने लगे। किन्तु वह कार्य उनकी स्वतंत्र प्रविती एवं ग्रातिकारी व्यक्तित्तों के सर्वता प्रतिकूल रहा। यही कारण था कि वे वहां अधिक दिनों तक टिके नहीं रह सके। तर पस्चा वे अपनी प्रवित्तिक के विरुद्ध सरकारी नौक्टी में आए। IIT वारानसी में इंस्ट्रक्टर के पद पर बहाल हुए। किन्तु वहां भी उन्हें बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ा। प्रतिशोद के भावना से कई बार उनका अर्तबादला सहारनपूर उत्तर प्रदेश में कर दिया गया। इस परकार उनका समस्त जीवन कठनाईयों भरा रहा। उन्हें अपनी गरीबी और पारिवारिक कठनाईयों से कभी निजाद नहीं मिला। साथ ही साथ मुकदमों के कारण उन्हें आज जीवन परिशान रहना पड़ा। जीवन भर संगहर्सों से जूजते सन 1975 इश्वी में सदा के लिए धुमिल इस संसार को छोड़कर परलोग सिधार गये। आज वे नहीं है किन्तो उनका लिखावा साहित आज भी पाठकों को उनकी मौजूदकी का एहसास कराता है। उनकी रचलाओं पर अगर बात करें तो उनके द्वारा रचित कविताओं के अब तक तीन कावसंग्रह प्रकासित हो चुके हैं। जिन्मे से पहला कावसंग्रह संसत से सडक तक जो उनके जीवन काल में ही प्रकासित हुई थे। किन्टु उनके दो काव संग्र कल सुन्दा मुझे और सुधामा पांडे का प्रजात तंत्र उनके मर्णो प्रांत प्रकाशित हुई इनके अतरिक्त इनके राजनेतिक टिपणिया साहितिक नोट्स कुछ अन्य अप्रकाशित कविताएं कविता पर एक वक्तव्य तथा धुमिल की डायडी से कुछ पत्र आदी समाग्रिया परिक्षेत्र के धुमिल विससांग में प्रकाशित है उनकी जो प्रमुक उलेखनी कविताएं जो बहुत ज़्यादा प्रशित हुई उनमें से है मोची राप, पटकथा, बीस साल बाद, रोटी और संसत, लोहे का स्वाब आदी उनके अवप्रति काविप्रतिभा को देखते वे उनहें उनके काविश संग्र कल सुनना मुझे पर 189 इश्वी में साहित अकादमी पुरसकार से भी सम्मानित किया गया धुमिल की कविताओं पर अगर हम बात करें तो हम पाते हैं कि धुमिल की कविताओं में आजादी के मोहभंग की पीड़ा और आक्रोज की शसक्त अभिवैक्ति मिलती है ववस्था जिसने आम जनता को छला है उन्हें आईना दिखाना धुमिल की कविताओं का परम लक्ष है। धुमिल की कविता अपने निर्भय परिवेश की आलोचनात्मक पहचान कराती है। राजनितिक ढोग, छल, पाखर्ण और उसकी मानव विरोधी हरकतों पर धुमिल की कविता प्रहार करती है। यही कारण है कि छायवाद उत्तर काल की जुक काप्विधारा नई कविता से अलग होकर अकविता विद्रोही पीडी, कृदपीडी आदी नामों से संग्यापित हुई, धुमिल उन्ही में से कृदपीडी के सर्वादिक चर्चित कवि कह जाते हैं। यदबे धुमिल पूरी तरह से नास्तिक थे, पर उनकी कविताओं में मानो भविष्य और रास्ट की प्रती गहन आस्था का स्वर है। उनकी कविताओं में सामानी जन के लिए गहरी पीडा और दर्द के भाव नेत है। धुमिल अपनी कविताओं में शब्दों को खोल कर रखने के पक्षपाती रहे हैं। उनका मानना है कि एक सही कविता पहले एक सार्थक वक्तब्य होती है। यही कारण है कि उनकी कविताओं वक्तब्य की सैली में ही प्रस्तूर होती है। वे कविता के द्वारा हस्तछेप करते हुए जनतंद्र से जंगल तक भी पहसते हैं, जहां उनकी कविता दहार बन कर सामने आती है। उनकी कविता व्यवस्था की लगाम का प्रतक्षिकरन भी हमें भलिभाती कराती है। लोहे का स्वाद कविता इस द्रिष्टी से उदाहरनिय है। यह कविता अपने लगू कलेवर में होने के बावजूद काफी महत्यपूर और प्रभावशाली है। कविता की पंक्तियां कुछ इस प्रकार है। शब्द किस तरह कविता बनते हैं इसे देखो। अक्षरों के बीच गिरे हुए आदमी को पढ़ो। क्या तुमने सुना कि यह लोहे की आवाज है या मिट्टी में गिरे हुए खून का रंग। लोहे का स्वाद लोहार से मत पूछो। उस घोडे से पूछो जिसके मुह में लगाम है। पहली तीन पंक्तियों में शब्द और कविता की धुमिल बात करते हैं। फिर आगे की चार पंक्तियों में कौन से आदमी को केंद में रखा जाना है। किस आदमी का पक्ष लेना है। यह बतलाने की चेष्टा की गई है। इस कविता में धुमिल मिट्टी और खून के रंग की चर्चा कर उसकी सिर्फ आवाज से तुलना कर हमें प्रेडित करने की कोशिस करते हैं कि हम दमीतों और सोसितों के पक्ष को अपनी संबेदना से जूड़ें। इस प्रकार लोहे का स्वाद कविता कभी धुमिल के अनुभा और वक्तब से सुरू होती है और इस प्रकार कभी कहते हैं शब्द किस तरह कविता बनते हैं इसे देखो अक्षरों के बीच गिरे हुए आदमी को पढ़ों। कभी कहते हैं कि उनकी कविता उन्स शब्दों से निर्मित हुई है जिनके अक्षरों के बीच गिरे हुए आदमी को बिना पढ़े हुए उनकी कविता नहीं समझी जा सकती है। कभी को मजदूरों के साथ लोहा ढोते वे अपने भोगे हुए यथात का पूरा अनुभाव है। वो जानता है कि लोहा ढोना क्या होता है और सम्मध स्रमिकों का दर्द क्या होता है कभी अपने शब्दों में उस दर्द को ना केवल खोल कर रखना चाहता है बल्कि वस समाज के तीसरे आदमी से पूछता भी है कि क्या तुमने सुना कि यह लोहे की आवाज है या मिट्टी में गिरे हुए खुम कारण अपनी कविता को तहार बनाने वाला कवी यहां अचेतना में चेतना प्रदान करते हुए अपने शब्द को कारगर शिद्ध करता हुआ दिखाई देता है पुना आगे कवी लोहे के स्वाद के आंतरिक विस्ते की पहचान की बात करते हैं कवी लोहे के स्वाद के आंतरिक विस्ते की पूरी पहचान रखता है यही कारण है कि वो उस दर्द को भली भाती जानते हैं उसके मर्म को पहचानते हैं कभी वे कहते हैं कि लोहे का स्वात लोहार से मत पूछो उस घोडे से पूछो जिसके मुँव में लगाम है। यहां कभी द्वारा समाज की यथार्थ की सची तस्वीर खीची गई है। जाहिर है कि लगाम वेवस्था भी है जिस कारण गुंगेपन की निरंतर्ता अनवरत बनी हुई है धुमेल यहां उस चुपी में चिपी संगती के द्वार पर दस्तक देते दिखाई देते हैं और उनका यह मानना है कि पीडा की वास्तविक अरभूती वही अनुभूत कर सकत है जो स्वय पीडित हो हम तभी दूसरे के पीडा को समझ सकते हैं क्योंकि उनका मानना है मानना है कि शोशन करने वाला या सोशन को समझने की कोशिस करने वाला उस पीडा को नहीं समझ सकता है क्योंकि सोशन करने वाला उस लोहार की तरह है जो पीडा देते हैं किन्तु जो वास्तविक पीडा को सहते हैं। जीवन की मुल्य हीनिता के कारण आई अमानिवियता के प्रती छूब की वेंजना अत्यंत शशक्त भाशा में की है। और अनूठी है। इसके कलागत पिसिस्ता भी उतनी ही भिन्द है। क्योंकि धुमिल शब्दों को खोल कर रखने की कला को कावे भाशा की प्रमुक पिसिस्ता बताते हैं। यही कारण है कि सपाट बयानी, समोधनात्मक शैनी तथा सार्थक शब्डों की तलास उनकी अपनी विसिस्ता है। और उनकी कविताओं को यही विसिस्ता हैं भिन्द और अपने आप में भत्तपून बनाती है। निसंते धुमिल के कविता, लोहे का स्वाब, शोसितों और तबीतों के पक्ष में खड़ी, विवस्ता के गुरूतियों पर प्रहार कर वित्रों कमार प्रसस्त करती, जो युगो युगो तक मानो जाती का पत प्रदर्शक करती रहेगे।